नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Kanhaiya GS World में। दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे हैं Indian Polity. उस क्रम में हमने तीन चार वीडियो अपलोड कर दिए हैं। पहले वीडियो में हमने बताया कि संविधान में कितने भाग हैं, फिर उसके बाद हमने दूसरे वीडियो में बताया कि कितनी अनुसूचियां हैं, फिर आर्टिकल एक से चार तक कवर किया, उसके बाद आर्टिकल पाँच से ग्यारह तक यानी कि भाग दो कवर किया। आज की वीडियो में हम लोग को कवर करना है भाग तीन, यानी भाग तीन में क्या है, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार बारह से अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक है। इसे जानना बहुत ज़रूरी है। यह तो मान लीजिए पढ़ने के हिसाब से जानना ज़रूरी है, प्लस जान लीजिए कि हमारे मूल अधिकार क्या हैं कि जो हम सरकार से मांग सकते हैं, वो हमारे मूल अधिकार को कोई हनन नहीं कर सकता उसको, ठीक है। तो ये जानना हमें ज़रूरी है कि हमारे मूल अधिकार आखिर क्या-क्या हैं जो कि भाग तीन में रखा गया है, ठीक है। अब भाग तीन में भी कहाँ से कहाँ तक, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक रखा गया है। इसके पहले हमने एक से लेकर के ग्यारह अनुच्छेद तक आपको बताया है। उम्मीद करते हैं आप सभी को अनुच्छेद याद हो गया होगा, ठीक है। और चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले थोड़ा प्रचार प्रसार। यदि आप आए हैं Kanhaiya GS World पे पहली बार, यानी पहली बार देख रहे हैं Kanhaiya GS World को, तो यहाँ पर जो रेड वाली बटन दिख रही है ना, इसको दबा करके बगल में एक घंटा का निशान आएगा, उसको भी दबा दीजिएगा, ठीक है। और लाइक वाइक अच्छा लगे तो करिए, और ज़्यादा पसंद आए तो दोस्तों तक शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक और जानते हैं एक एक अनुच्छेद के बारे में डिटेल से जानेंगे। एक बार देख लीजिए सभी स्लाइड, बारह अनुच्छेद, अनुच्छेद तेरह, ठीक है। इस प्रकार के पैंतीस छत्तीस जितने भी अनुच्छेद हैं, मतलब पैंतीस तक छत्तीस तक, उस सभी को जानेंगे इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग जानते हैं मतलब कि मौलिक अधिकार कहते किसे हैं। देखिए, हम लोग किसी भी देश में रहेंगे तो मूल अधिकार यानी हमारा क्या अधिकार रहेगा, अधिकार को देगा कौन, अधिकार देता है संविधान। और उस अधिकार को देश का कोई भी इंसान, यहाँ तक कि सरकार भी उसको नहीं हटा सकती अगर कोई वैसी यानी कि आपातकालीन परिस्थिति न आए तो। तो मूल अधिकार हमारे संविधान निर्माताओं ने बारह से पैंतीस तक रखा गया है और इसे लिया गया है यूएसए से, ठीक है। तो परीक्षा में क्वेश्चन भी पूछता है कि मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है, तो यूएसए यानी अमेरिका के संविधान से इसे उठा लिया गया है। और संविधान के भाग तीन में रखा गया है, इसे मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है, मैग्ना कार्टा। तो कई बार एग्जाम में पूछता है कि संविधान का जो भाग तीन है या फिर संविधान में मैग्ना कार्टा किस भाग को कहते हैं, तो भाग तीन को कहते हैं। या फिर पूछ दिए, पूछ देगा कि आ, किस अनुच्छेद को, तो बारह से पैंतीस तक का जो है मैग्ना कार्टा कहते हैं। मूल अधिकार, ठीक है, मूल अधिकार यदि व्यक्ति से छीन लिया जाए तो वह उसके लिए जेल हो जाएगा, इसीलिए मूल अधिकार रहना जरूरी है। देखिए, जेल में कैदियों रहते हैं, उनका मूल अधिकार समझिए समाप्त कर दिया जाता है, न किसी से मतलब मिल सकते हैं, मिल तो सकते हैं किसी किसी से, ठीक है। तो उनका अक्सर करके बोलने की स्वतंत्रता छीन ली जाती है और इस प्रकार की बहुत सारे उनको आ, उनका अधिकार छीन लिया जाता है। तो मैग्ना कार्टा मतलब क्या होता है, तो मैग्ना कार्टा मतलब समझ लीजिए कि बारह सौ पंद्रह ईस्वी में ब्रिटेन के महाराजा जॉन के द्वारा वहाँ के नागरिकों को कुछ मौलिक अधिकार दिए गए कि आपको अधिकार दिए जाते हैं। इन्हीं लिखित अधिकारों को ही मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो मैग्ना कार्टा का समझ में आ गया होगा कि मैग्ना कार्टा का मतलब क्या होता है। लिखित पत्रों को मौलिक अधिकारों का जनक कहा जाता है। अब देखिए आते हैं एक एक अनुच्छेद के बारे में।
जानते हैं। और मौलिक अधिकार का क्या उद्देश्य है, मतलब किस उद्देश्य से यह व्यक्तियों को किसी सरकार द्वारा दिया जाता है, मतलब संविधान द्वारा दिया जाता है, तो उसे व्यक्ति का विकास हो सकता है, व्यक्तिगत विकास हो सकता है, और सरकारों की शक्तियों को परिसीमित करना है, यानी कि यदि मौलिक अधिकार यानी कि किसी को अधिकार न दिया जाए तो सरकार अपना मनमानी करने लगेगी, किसी को उठाकर जेल में डाल देगी, ठीक है, तो किसी को मरवा देगी, तो किसी को कहीं बंद करवा देगी। ये सब सरकार अपना मनमानी न करे, इसीलिए सरकार की शक्तियों को परिसीमित करता है मूल अधिकार या फिर मौलिक अधिकार, और सभी में समानता सुनिश्चित करता है, और इसी के साथ अभिव्यक्ति एवं रिवाजों को मनाने की स्वतंत्रता सुनिश्चित करता है मूल अधिकार। और विधि के अनुसार सरकार का गठन, मतलब समझ ही गए मूल अधिकार। चलिए देखते हैं मूल अधिकार। देखिए हमने बताया कि भाग संख्या तीन में है, और भाग संख्या तीन में भी इसे मूल अधिकारों को अलग-अलग थोड़ा बांट दिया गया है। जैसे अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह तक समता या समानता का अधिकार दिया गया है। उसके बाद अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक दिया गया स्वतंत्रता का अधिकार। देखिए ये सब जो जैसे लिखा है ठीक इसी तरह एग्जाम में पूछ भी लेता है। हम लोग तो एक एक अनुच्छेद के बारे में जानेंगे ही, लेकिन आप यहाँ भी देख लीजिए। और शोषण के विरुद्ध अधिकार, यानी आपका कोई शोषण वोषण नहीं कर सकता, उसके विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद उन सौ तेईस से चौबीस में रखा गया है। और धर्म के आधार पर क्या क्या आपको स्वतंत्रता मिलेगी तो पच्चीस से अट्ठाईस तक रखा गया है। शिक्षा और संस्कृति के संबंधी अधिकार को उनतीस तीस में रखा गया है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार को अनुच्छेद बत्तीस में रखा गया है। ठीक है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। यह सभी परीक्षा में पूछता रहता है, पूछ देता है कि स्वतंत्रता का अधिकार किसमें है, तो अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक में है। अब एक एक अनुच्छेद के बारे में जानते हैं। देखिए आर्टिकल नंबर बारह में लिखा गया है राज्य की परिभाषा। इससे पहले हमने पढ़ाया था ग्यारह अनुच्छेद, आपको याद है कि नहीं, एक बार ट्राई मारते हैं, देखिए टेस्ट लेते हैं। अनुच्छेद एक में क्या है, अनुच्छेद एक में भारत राज्यों का संघ है। अनुच्छेद दो में क्या है कि संसद राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर राष्ट्रपति को मतलब दे किसी भी देश को अपने में मिला सकता है। आर्टिकल नंबर तीन में क्या है कि मिलाने के बाद उसको तोड़ फोड़ कर सकता है, मतलब राज्य का नाम सीमा परिवर्तन कर सकता है। आर्टिकल चार में ये सब जो होगा कि ये सब जो होगा तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत नहीं आएगा। फिर आर्टिकल पाँच, आर्टिकल पाँच में नागरिकता संबंधी बात की गई है, ठीक है। और छः में पाकिस्तान से भारत आएगा उसके नागरिकता का बात, और सातवां में भारत से पाकिस्तान गया फिर पाकिस्तान से वापस आ गया तो उसका बात कहा गया है। आठवां में जो विदेश में ना विदेश में रहते हैं भारतीय लोग, ठीक है, उनको लिए नागरिकता की बात की गई है। नौवां नौवां कहता है कि आप यदि विदेश की नागरिकता ग्रहण करेंगे तो भारत की खत्म हो जाएगी। उसके बाद दसवां कहता है कि दसवां कहता है कि सरकार मूल अधिकारों का बना रहेगा, ठीक है। और ग्यारहवां कहता है कि नागरिकता संबंधी अधिकार कौन बनाएगा, कानून कौन बनाएगा, संसद। तो ग्यारह हम लोग कंप्लीट हो चुका है, बारहवां पढ़ते हैं। देखिए बारहवें अनुच्छेद में कहा गया है राज्य की परिभाषा, यानी कि राज्य की परिभाषा इसमें दी गई है कि राज्य कहते किसे हैं। अब देखिए यह यूपी बिहार वाला राज्य की बात यहाँ नहीं कर रहा है, उस राज्य से मतलब नहीं है, क्योंकि संविधान की थोड़ा सा लैंग्वेज थोड़ा अलग ही होता है। तो राज्य की परिभाषा यानी इसमें बताया गया कि राज्य किसे किसे कहेंगे। तो समझिए एकदम सिंपल भाषा में, वैसा भाग जिसका संवैधानिक मतलब संवैधानिक संस्था को राज्य राज्य कहा जाता है। जैसे पंचायती क्षेत्र हो गया, ठीक है, उसे भी कहेंगे, या फिर एल आई सी हो गया, ठीक है, एल आई सी के अलावा भारत का संसद हो गया, कार्यपालिका विधायक विधायिका, इसको भी राज्य राज्य कह सकते हैं संविधान के अनुसार। और राज्य सरकार तथा उसका विधानमंडल यह भी राज्य हो जाएगा। ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, अन्य बोर्ड निगम जैसे एल आई सी हो गया या फिर बिजली विभाग हो गया, ये भी स्वतंत्र राज्य, स्वतंत्र राज्य नहीं मतलब संविधान के अनुसार यह भी राज्य कहा जाता है। तो देखिए कई जगह आएगा कि राज्य कानून बना सकते हैं, ठीक है। तो राज्य क्या है, राज्य की परिभाषा समझ में आ गई हो। बारह में क्या क्या है, राज्य की परिभाषा, बस इतना याद रखिए, बारह में है राज्य की परिभाषा। अब देखिए अनुच्छेद तेरह आता है। अनुच्छेद तेरह में मौलिक अधिकारों की असंगति विधियों को शून्य होना या निरस्त होना, समझ में तो नहीं आया क्या लिखा है, चलिए हम समझ आते हैं, एकदम आराम समझिए। आर्टिकल तेरह कहता है कि संविधान लागू होने से पूर्व भी बहुत सारे कानून बने थे, ठीक है, या फिर लागू होने के बाद भी बहुत सारे कानून बनेंगे, जैसे C R P C O C क्या है, सब संविधान संविधान बनने के बाद भी पुराना कुछ कानून है। तो इसमें कहा गया कि संसद कोई भी ऐसा कानून ना बनाएगी जिससे कि जो पहले कानून बना है उसमें कोई दिक्कत हो या फिर जो बाद में बना उसमें कोई दिक्कत हो। आर्टिकल तेरह में मूल रूप से यही बात की गई है कि, और देखिए क्या कह रहा है यहाँ पे, यदि संसद द्वारा किसी ऐसी विधि का निर्माण किया जाता है जिससे मौलिक अधिकारों का हनन होता है, उस विधि को न्यायालय निरस्त कर देता है। यानी कि पहले का कोई कानून है या फिर बाद में है या फिर कोई ऐसा कानून है वर्तमान में कि जिस पर सरकार ऐसा कानून बना दे कि हमारे मूल अधिकारों का हनन हो गया, यानी कि ऐसा कानून बना दे कि कोई किसी को थप्पड़ मारेगा तो फा-, फांसी चढ़ा देंगे, या फिर कोई ऐसा कानून बताए बना दे कि आ, हमारी पार्टी को वोट नहीं दोगे तो आपको जेल में बंद करा देंगे, ऐसा कोई कानून बना दे तो क्या करती है न्यायालय उसे निरस्त, यानी कि सुप्रीम कोर्ट उसे निरस्त कर सकती है, ठीक है। और दूसरा कह रहा है कि संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत उच्चतम न्यायालय तथा अनुच्छेद दो सौ छः, छः, दो सौ छब्बीस के तहत उच्च न्यायालय को अधिकार है कि वे मौलिक, मौलिक अधिकारों की असंगति, यानी कि कोई भी मूल अधिकारों का हमारा हनन हो रहा है तो दो सौ छब्बीस के अंतर्गत हम जा सकते हैं हाई कोर्ट, और बत्तीस के अंतर्गत जा सकते हैं हम सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, यही कह रहा है इसमें। अब देखिए आते हैं अब मौलिक अधिकार के बारे में। मौलिक अधिकार मूल रूप से शुरू होता है यहाँ से, ठीक है। तो इसमें पहला क्या है, मौलिक अधिकार, और मौलिक अधिकार में भी एक कैटेगरी है कि समानता का अधिकार या फिर समता का अधिकार, ठीक है। समता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है, चौदह से अट्ठारह तक है, इसे याद रखिए चौदह से अट्ठारह तक। तो चौदह में कहा गया है विधि के समक्ष समता, समानता, यानी कि कानून के समक्ष सभी लोग बराबर हैं, छोटे बड़े सभी लोग कानून के समक्ष बराबर हैं। इसका क्या मतलब, देखिए, यानी कि कानून सबके लिए बराबर है, किसी के लिए ऐसा नहीं कहेगा कि आप थोड़ा बड़े आदमी हैं तो आपको, आपने कोई मर्डर किया तो आपको फांसी नहीं मिलेगी, या फिर छोटा कर दिया तो उसको कहेंगे कि आप, मतलब कुल मिला जुला के इसमें कहा गया कानून के समक्ष सभी समान है। इसीलिए आप लोग देखते होंगे कि जो संविधान की देवी की मूर्ति बनी रहती है उस पर आंखों पर क्या बने रहता है, पट्टी, यानी कि हमें सबूत चाहिए, हमें नहीं देखेंगे कि हमारे सामने राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री या फिर चपरासी है। तो कानून के समक्ष सभी लोग बराबर हैं, लेकिन इसमें कुछ कह दिया गया है, अपवाद में है। देखिए इसके तहत दो मतलब तीन सौ इकसठ के तहत भारत के राष्ट्रपति तथा राज्यपाल को इससे अनुच्छेद चौदह से अलग रखे गए हैं, यानी कि राष्ट्रपति और राज्यपाल को विशेष सुविधा मिली है। इसके अलावा मान लीजिए कोई पाँच साल का बच्चा है, कोई पच्चीस साल का आदमी है, तो दोनों के लिए थोड़ा अलग कानून बनाए, क्योंकि देखा जाए तो छोटे बच्चे पे वह जो बड़े वाला कानून है उसे नहीं थोप सकते। और इसीलिए कह रहा है कि लोगों के बीच प्रकृति, योग्यता, परिस्थिति, भौगोलिक स्थिति, शिक्षा, आयु या संपत्ति के आधार पर अगर न्यायालय चाहे तो उनके बीच विभेद कर सकता है। नहीं तो पता लगे पाँच साल का बच्चा कोई काम किया, मान लीजिए कुछ ऐसा काम कर दिया तो उसे भी फांसी चढ़ा देंगे, ऐसा नहीं कर सकते। इसीलिए आर्ट मतलब इसमें कुछ अपवाद नहीं, इसमें ए बी करके इसमें दे दिया गया है कि आप इसको नहीं कर सकते। विधि के समक्ष सभी समान है, लेकिन छोटे बच्चे को भी वैसा सज़ा नहीं दे सकते। या फिर महिलाएँ हो गई, देखिए किसी से मान लीजिए युद्ध हो गया तो महिलाओं को मान लीजिए चाइना से युद्ध हो गया, ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि बॉर्डर पे पुरुषों की, पुरुषों में कुछ मतलब महिलाओं को रख सकते हैं, लेकिन क्या प्रायोरिटी दिया जाएगी वहाँ पर कि पुरुषों को रखा जाए, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सभी के समझ समानता, यहाँ पर कुछ अलग बात यहाँ पर पॉइंट के रूप में दे दिया गया है। और यह कर और विधानमंडल M P M L A को भी इससे अलग रखा गया है, ठीक है। कुल मिला जुला के विधि इससे याद रखिए कि आर्टिकल चौदह में विधि के समक्ष समानता, लेकिन यहाँ पर इसके यहाँ पर विभेद भी कर दिया गया है, ठीक है। चौदह समझ में आ गया। अब देखिए आर्टिकल नंबर पंद्रह, आर्टिकल नंबर पंद्रह थोड़ा आप बढ़िया समझिएगा क्योंकि यह जरूरी आरक्षण और आरक्षण की बात कहाँ पर है, इसी में है। अब देखिए इसमें कहा गया है कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान के आधार पर विभेद पर प्रतिबंध किया गया है। यानी कि कोई भी व्यक्ति आपको यह नहीं कर सकता कि आप इस धर्म के हैं तो आप यह काम नहीं कर सकते, या फिर मूल वंश का यदि मान लीजिए कोई मूल वंश है तो मूल वंश के आधार पर आप विभेद नहीं कर सकते कि आप इस वंश के हैं, इस खानदान के हैं तो आपको यह काम नहीं करना है। या फिर जाति के आधार पर आप किसी में विभेद नहीं कर सकते कि आप इस जाति के हैं तो आपको यह काम नहीं करना है। या फिर लिंग के आधार, लिंग यानी कि मेल फीमेल और ट्रांसजेंडर, इनके भी आधार पर उनको भेदभाव नहीं कर सकते, ठीक है। और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते कि तुम यूपी के हो, तुम बंगाल के हो तो तुमको यह नहीं करना है। यानी कि आप इसमें जो है कि आ, इनके मूल जन्म स्थान और आधार, इन सब के आधार पर प्रतिबंध मतलब विभेद आप नहीं कर सकते, ठीक है। इसमें यही कहा गया है। लेकिन इसमें कह दिया गया है कि <coughs> महिलाओं, देखिए इसमें भी कुछ अलग अलग प्रावधान, जैसे इसमें ए बी सी करके दे दिया गया है कि महिलाओं के लिए स्थानीय निकायों में आरक्षण की व्यवस्था इसमें कर दी गई है और बच्चों को निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था इसमें कर दी गई है, ठीक है। और इसके पार्ट फोर में जाएंगे तो इसमें सामाजिक व शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई है। अब देखिए, और इसमें यानी कि पंद्रह में ही, पंद्रह के ही भाग में आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई है। लेकिन यहाँ पर क्या कहता है कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान के आधार पर आप विभेद नहीं कर सकते, ठीक है। कुल मिला जुला के बात इतना याद रखिए कि आर्टिकल पंद्रह में क्या है, यही है। अब आते हैं आर्टिकल नंबर सोलह में।
देखिए आर्टिकल नंबर सोलह क्या कह रहा है कि सभी नागरिकों को लोक नियोजन में अवसर की समानता है, यानी कि आर्टिकल सोलह में क्या है कि अवसर की समानता इसमें दिया गया है। ठीक है, सभी नागरिकों को लोक नियोजन में अवसर की समानता। अब देखिए इसमें भी आ, मतलब कहा गया कि कोई भी वैकेंसी या भी कोई सरकारी नौकरी आती है तो सभी को समान अवसर मिलेगा, लेकिन क्या ऐसा होता है? नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि इसमें भी एक दो करके दे दिया गया। इसमें सोलह एक में कहा गया है कि राज्य के अधीन किसी पद पर नियुक्त के लिए सभी नागरिकों के लिए अवसर में समानता होगी। ठीक है, लेकिन उसके अलावा यहाँ पर आ, कहा गया है कि इसमें सोलह दो में कहा गया है कि राज्य किसी भी नागरिक को नागरिक के साथ धर्म, जाति, मूल वंश, लिंग, जन्म स्थान या वंश क्रम या निवास स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। ठीक है, इस सोलह दो में कहा गया है। और इसके सोलह तीन में कहा गया है कि इसमें निवास स्थान के आधार पर आरक्षण की व्यवस्था भी कर दी गई है। ठीक है, यहाँ पर कह रहा है कि विभेद नहीं कर सकता, लेकिन ठीक उसके नीचे क्या कह दिया है कि आप निवास स्थान के आधार पर आरक्षण की व्यवस्था कर सकते हैं। अब आप लोग के मन में आ रहा होगा ऐसा क्यों कर सकते हैं, इसका भी कारण है। देखिए हम लोग मान लीजिए कहाँ रहते हैं, बिना नक्सल वाले एरिया में रहते हैं। वही बात कर लें छत्तीसगढ़ या फिर अरुणाचल प्रदेश या फिर उत्तरा, मतलब कुछ ऐसे नक्सल छत्तीसगढ़ का जो बस्तर वाला एरिया है वहाँ पर बात कर लें तो वहाँ पर क्या है, नक्सल एरिया है, वहाँ पर लोग वैसे नहीं पढ़ सकते, वहाँ की पढ़ाई आ, मतलब वहाँ के लोगों को काफ़ी दिक्कत होती है। तो उसके लिए क्या क्या गया है कि इसमें कुछ उनको आरक्षण दे दिया गया है कि आप मान लीजिए कि कुछ कम पढ़े लिखे रहेंगे या फिर सेना में भर्ती आई तो आपकी हाइट भी कुछ कम रहेगी, नक्सल एरिया के हो तो आपको छूट दे दी जाएगी। कहाँ कहा गया है, सोलह तीन में कहा गया है। ठीक है, तो जैसे आप लोग तो समझ ही गए होंगे। ठीक है, सोलह एक में कहा गया कि सभी के लिए अवसर में समानता होगी। दो में कहा गया है कि धर्म, जाति, मूल वंश, लिंग, जन्मस्थान, वंश क्रम के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। वहीं सोलह तीन में कह दिया गया है कि आरक्षण की व्यवस्था निवास स्थान पर आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई है। ठीक है, और सोलह चार में कह दिया गया है कि इसमें जाति के आधार पर आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई है। इसका मतलब इसमें भारत की ऐसी जातियाँ जो सामाजिक व शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़ी हैं उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। ठीक है, पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण की व्यवस्था इसमें कर दी गई। तो आरक्षण की बात कहाँ की गई है, सोलह में की गई है। अब आते हैं आर्टिकल नंबर सत्रह पे। तो आर्टिकल नंबर सत्रह कहता है अस्पृश्यता का अंत, यानी कि अस्पृश्यता मतलब होता क्या है, सत्रह मतलब अस्पृश्यता मतलब होता है कि छुआछूत। तो आर्टिकल नंबर हमारा सत्रह कहता है कि अस्पृश्यता का अंत, यानी कि छुआछूत के आधार पर आप किसी को भेदभाव नहीं कर सकते। ठीक है, तो इतना याद रखिए कि आर्टिकल आर्टिकल सत्रह में क्या कहा गया है, अस्पृश्यता का अंत। ठीक है, इसका मतलब अस्पृश्यता मतलब क्या होता है, छुआछूत। इसका उदाहरण देखने को मिला कोरोना में। ठीक है, अब देखिए आर्टिकल अट्ठारह में क्या आता है कि उपाधियों का अंत। उपाधियों का अंत मतलब कि आप कोई भी उपाधि नहीं धारण कर सकते।
ठीक है, सिर्फ दो क्षेत्रों में छोड़कर, जैसे एक सेना में हो गया कर्नल, ब्रिगेडियर, ठीक है, और लेफ्टिनेंट क्या क्या होता है, और विद्या के क्षेत्र में होता है जैसे डॉक्टर आप लगा सकते हैं, डॉक्टर चक्रवर्ती पांडे क्या क्या, ठीक है। तो दो क्षेत्रों में इसे मुफ्त रखा गया, एक सेना के क्षेत्र में आप लगा सकते हैं, एक विद्या के क्षेत्र में उपाधि आपको मिल सकती है। इसके अलावा जैसे कि उन्नीस सौ चौवन से आपको याद होगा कि दे, देना स्टार्ट हुआ भारत रत्न, तो भारत रत्न हो गया, पद्म विभूषण हो गया या फिर पद्मश्री हो, हो गया, इन सब उपाधियों की शुरुआत की गई थी, ठीक है। तो लेकिन एक क्या है कि यह उपाधि जो है इसे आप अपने नाम के सरनेम नहीं लगा सकते। ऐसा नहीं कर सकते कि आपको भारत रत्न मिल गया तो आप लोग अपने आ, नाम के आगे लगा लोगे भारत रत्न किशन मौर्य, ठीक है, ऐसा नहीं कर सकते आप। आपको उपाधि तो मिलेगी लेकिन उसको आप सरनेम के आगे यूज नहीं कर सकते। अब देखिए, अब इसी में बात कर दिया गया है अट्ठारह एक में कर दिया गया कि सिर्फ दो क्षेत्रों में इसे मुफ्त रखा गया है, ठीक है, आठ अट्ठारह ए में विद्या और सेना क्षेत्र में। अभी अट्ठारह दो में कह दिया गया है कि भारत का कोई भी नागरिक विदेशी राज्य से उपाधि नहीं धारण कर सकता है। इसका मतलब यह कि नहीं है कि आप गए इंग्लैंड और वहाँ से एकदम धारण करके आ गए क्वीन सम्राट एलिजाबेथ, जैसे क्या उन सबका लगता है अंग्रेजों का उदाहरण देते हैं, जैसे नाइटहुड की उपाधि हो गई और भी तरह तरह की उपाधि होती है ना, तो ये विदेश से कोई भी उपाधि धारण नहीं कर सकते, ठीक है। और इसके तीसरे वाले भाग में कह दिया गया है आर्टिकल अट्ठारह तीन में कह दिया कि ऐसा व्यक्ति जो कोई भारत में रहता हो लेकिन भारत की नागरिकता नहीं है, उसको विदेशी राष्ट्र से उपाधि लेनी है तो वह को राष्ट्रपति से पूछना पड़ेगा। यानी कि आपको भारत मतलब लेनी है उपाधि विदेशी राष्ट्र राष्ट्र से तो भारत के राष्ट्रपति से पूछ लीजिए, अनुमति देता है तो आप उपाधि धारण कर सकते हैं। अब इसके चार में कहा गया, अट्ठारह चार में कहा गया है कि भारत का रहने वाला व्यक्ति जो भारत के किसी पद पर कार्यरत है वह विदेशी राष्ट्र उपाधि धारण करना चाहता है तो राष्ट्रपति से अनुमति लेनी पड़ेगी। इसमें कहा गया कि राष्ट्रपति की अनुमति के बगैर नहीं धारण कर सकते, इसमें कहा गया अनुमति लेकर धारण कर सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने अट्ठारह अनुच्छेद तक कवर, कवर कर लिया, ठीक है। तो देखिए इसमें कहाँ तक कवर हुआ, अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह तक कवर हो गया। समता का यानी समानता का अधिकार हमारा क्लियर हो गया। अब तक हमने क्या क्या पढ़ा है तो उसे एक बार देख लेते हैं। देखिए आर्टिकल नंबर चौदह में हम, आर्टिकल नंबर बारह में हमने क्या पढ़ा कि राज्यों के बारे में बात की गई, राज्य कौन कौन से होंगे, जैसे एल आई सी हो गया, ठीक है, बिजली विभाग हो गया, संसद हो गया या फिर पंचायती राज हो, ये सब अनुच्छेद बारह में आ जाएंगे। अनुच्छेद नंबर तेरह में क्या कहा गया है कि अल्पीकरण की बात किया गया है कि संसद कोई भी मतलब विधानमंडल हमारा जो संसद है ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगा जो कि हमारे मूल अधिकारों का हनन करे। अब आर्टिकल तेरह में हो गया, ठीक है। आर्टिकल चौदह में कहा है समानता का अधिकार की बात किया है, समता का अधिकार। आर्टिकल पंद्रह में कहा गया है कि जन्म स्थान मूल वंश के आधार पर आप किसी में भेदभाव नहीं कर सकते। आर्टिकल सोलह में कहा गया है अवसर की समानता, ठीक है। आर्टिकल सत्रह में कहा गया है कि अस्पृश्यता का अंत। अट्ठारह में कहा गया है उपाधियों का अंत, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बारह से लेकर अट्ठारह तक तो बढ़िया से समझ में आ गया होगा। इसके भी पहले हमने बताया था एक से लेकर एक से लेकर ग्यारह तक, वो अभी याद हो गया होगा। और यदि अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दें। अब देखिए बच गए कौन कौन से, यहाँ पर देखिए अभी 18 तक कंप्लीट हुआ, तो यह वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हम जो अगला वाला अधिकार बचते हैं, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता और संस्कृत और संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अगले वीडियो में कवर करा देंगे। ठीक है, तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।